दो दिन की भीषण गर्मी के बाद बुधवार को ट्राई सिटी में बारिश से लोगों को राहत मिली। चंडीगढ़ डेढ़ घंटे में इकतीस दशमलव चार एम एम पानी बरसने से कई इलाकों में लोगों के घरों में पानी भर गया। सड़कें और चौक चौराहे जलमग्न हो गए। इंडस्ट्रियल एरिया और सेक्टर पंद्रह ग्यारह के अंडरपास में पानी भर गया। वहीं पहली बार PGI का स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम भी जवाब दे गया और नेहरू अस्पताल में पानी भर गया। यहाँ पंप लगाकर पानी निकालना पड़ा। सड़कों पर पानी भरने से यातायात प्रभावित हुआ और कई इलाकों में जाम भी लग गया। तेज बारिश PGI के नेहरू अस्पताल के लिए आफत बन गई। अस्पताल के भूमितल पर पानी भर गया। PGI प्रशासन के अनुसार स्टॉर्म वाटर ड्रेनेज सिस्टम में गड़बड़ी के कारण अचानक पानी बैकफ्लो मारने लगा। इसके कारण देखते ही देखते काफी ज्यादा पानी अस्पताल और आसपास के क्षेत्र में भर गया। वहीं चंडीगढ़ में सुबह साढ़े सात बजे से हो रही लगातार बारिश की वजह से नेहरू अस्पताल के भूमितल के लगभग सभी विभागों में पानी भर जाने के कारण काफी नुकसान भी हुआ है। अनहोनी की आशंका पर PGI प्रशासन ने इलेक्ट्रिकल व इंजीनियरिंग विभाग के आला अधिकारियों समेत कर्मचारियों को ड्यूटी पर तैनात रहकर स्थिति को संभालने के निर्देश दिए हैं। साथ ही भूमितल के विभागों में लगाए गए उपकरण और बैटरी को अन्य जगह शिफ्ट किया गया ताकि कोई अनहोनी न हो। PGI प्रशासन के अनुसार बारिश का पानी अंदर आने के कारण ए और सी ब्लॉक में ज्यादा परेशानी हुई है। वहीं ट्रामा सेंटर के बाहर भी कई फीट तक पानी भर गया, जहां गाड़ियां रेंगती हुई नजर आईं। डॉक्टर्स के पार्किंग एरिया में भी पानी भर गया और साथ ही PGI में फायर कंट्रोल रूम में भी पानी भर गया। मौसम केंद्र के अनुसार अगले कुछ दिन तक रुक रुक कर बारिश होती रहेगी, इससे तापमान में भी कमी आएगी। N1 Live की खास खबर।